Dogs token के विड्रॉल का ऑप्शन अवेलेबल हो चुका है। उसे कैसे करना है, एक्सचेंज पे करना है या वॉलेट में करना है, दोनों में दोनों में आपको मैं आपको करके दिखाऊंगा कि किस तरीके से करना है। और दोनों में करने पे फ़िलहाल में तो कोई फ़ीस नहीं लग रही है। ऐसा बताया जा रहा है कि dogs token में ही फ़ीस लग जाएगी, तो आप सभी की टेंशन ख़त्म हो गई। फिर भी आप अगर वॉलेट में करने जा रहे हैं टेलीग्राम वॉलेट में, तो कुछ टोन एक दो डॉलर के रखे रहिएगा ताकि आपको प्रॉब्लम ना हो। तो चलिए dogs token कैसे एक्सचेंज या वॉलेट टेलीग्राम वॉलेट में विड्रॉ करना है उसे देखते हैं स्टेप बाय स्टेप। तो इसके लिए हम आपको लेके चलते हैं मोबाइल स्क्रीन पे।
आप सभी लोगों का इंतज़ार ख़त्म हुआ, dogs token का विड्रॉल का ऑप्शन आ चुका है। मेरे पास आ, कम ही है, बहुत सारे लोगों के मिलियन मिलियन कॉइन्स यहाँ पे हैं। तो ठीक है, आ, ये हम आ, किस तरीके से विड्रॉ करना है वो हम इस आ, वीडियो में जानेंगे। तो सबसे पहले यहाँ पे आ, अपना डॉग्स आ, का जो डॉग्स का जो पेज है टेलीग्राम पे उसे ओपन कर लीजिएगा। मैं लिंक दे दूंगा, उस पर क्लिक करिएगा तो डायरेक्ट इस पेज पे ही रिडायरेक्ट कर देगा। यहाँ पे डिपॉजिट टू एक्सचेंज एक्सचेंजेस ये ऑप्शन आपको दिखेगा, इस पर ही क्लिक करिएगा। तो यहाँ पे दो ऑप्शन, तीन ऑप्शन आपको दिखेंगे, एक्सचेंज, वॉलेट इन टेलीग्राम और नॉन कस्टोडियल वॉलेट। इसका मतलब ये है आपका Tonkeeper wallet, trust wallet, MetaMask, इस तरीके का जो है वो आपका वॉलेट है, ठीक है। तो यहाँ पे अभी दो ऑप्शन अवेलेबल शो कर रहे हैं, एक्सचेंज और वॉलेट इन टेलीग्राम, ठीक है। अगर एक्सचेंज पे अगर आप करना चाहते हैं तो वो पहले मैं आपको बता देता हूँ। एक्सचेंज पे क्लिक करेंगे, इस एक्सचेंज पे टिक लगाएंगे और कंटिन्यू पे क्लिक करेंगे। यहाँ पे दो ऑप्शन आपको दिखने को मिलेंगे, ओके एक्स बाईबिट। तो ओके एक्स इंडिया में और बहुत जगह ये आपको बैन देखने को मिलेगा। तो ओके एक्स में ना करके हम बाईबिट में करेंगे क्योंकि ज़्यादातर लोगों के पास बाईबिट है। अगर आपके पास बाईबिट नहीं है तो इसी पोस्ट में बाईबिट को बाईबिट का अकाउंट बना के बनाने का लिंक मिल जाएगा, उस पर क्लिक करके बना लीजिएगा और उसके बाद उसमें केवाईसी करके और उसका विड्रॉल इसमें ले सकते हैं, ठीक है। तो अभी टाइम है, आप इस चीज़ को कर सकते हैं। चौबीस घंटे से अड़तालीस घंटे में आपका वेरीफाई हो जाएगा, फिर विड्रॉल लगा लीजिएगा, ठीक है। तो हम यहाँ पे बाईबिट पे टिक लगाते हैं, उसके बाद सेंड here पे क्लिक करेंगे। तो यहाँ पे do you have a Bybit account, तो ये आपसे पूछ रहा है कि आपके पास बाईबिट अकाउंट है। तो यहाँ पे सब यस I have it, इस पर क्लिक करेंगे। तो यहाँ पे आपको देखिए तीन ऑप्शन मांग रहे हैं, एक यूआईडी, बाईबिट की यूआईडी और डॉग डिपॉजिट एड्रेस और मेमो। मेमो बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ है, इसको ध्यान में रखिएगा। उसके बाद यहाँ पे आप आ जाइएगा बाईबिट अपने बाईबिट अकाउंट में। ये ऊपर जो लोगो दिख रहा है ना, इस लोगो पे क्लिक करिएगा।
ऊपर जो लोगो है उस लोगो पे क्लिक करिएगा तो यहाँ पे देखिए यहाँ पे आपकी यूआईडी शो करेगी, इस पे क्लिक करिएगा तो ये आपकी यूआईडी कॉपी हो जाएगी। वापस से टेलीग्राम पेज पे आइएगा, इस यूआईडी को यहाँ पे पेस्ट कर दीजिएगा, ठीक है। उसके बाद वापस बाईबिट पे आइएगा और यहाँ से बैक करिएगा और यहाँ नीचे एसेट्स का ऑप्शन आपको मिलेगा, एसेट्स वाले ऑप्शन पे क्लिक करिएगा और यहाँ पे डिपॉजिट का ऑप्शन आपको मिलेगा, डिपॉजिट के ऑप्शन पे क्लिक करिएगा और यहाँ पे डिपॉजिट क्रिप्टो, यहाँ पे डिपॉजिट क्रिप्टो पे क्लिक करिएगा। अब यहाँ पे सर्च कर लीजिएगा लीजिएगा डॉग्स, ठीक है, ये डॉग्स शो कर जाएगा, इस पे क्लिक करिएगा। <clears throat> यहाँ पे टोन सेलेक्ट कर लीजिएगा, टोन नेटवर्क पे है ये, तो टोन सेलेक्ट कर लीजिएगा। यहाँ पे ओके पे क्लिक करेंगे और यहाँ पे आपको ये एड्रेस मिलेगा, एड्रेस को करिएगा कॉपी और आ जाइएगा इसी पेज पे, एड्रेस को कर दीजिएगा पेस्ट। उसके बाद आइएगा बाईबिट पे और यहाँ पे आपको देखिए टैग और मेमो लिखा हुआ मिलेगा, इसको करिएगा कॉपी और वापस से आ जाइएगा इसी पेज पे और यहाँ पे पेस्ट करके और सेंड पे जब क्लिक करेंगे तो वहाँ पे बताएगा कि 20 तारीख से पहले आपके वॉलेट में डिपॉजिट कर दिए जाएंगे डॉग्स कॉइन जो भी आपके बनेंगे, ठीक है। तो इस तरीके से एक्सचेंज पे करना है। चलिए मैं अब आपको दिखा देता हूँ कि टेलीग्राम वॉलेट में कैसे करना है। तो यहाँ से बैक जाएंगे और फिर से डिपॉजिट टू एक्सचेंज पे क्लिक करते हैं और यहाँ पे वॉलेट इन टेलीग्राम सेलेक्ट करते हैं और यहाँ पे कंटिन्यू पे क्लिक करते हैं। अब यहाँ पे do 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 you have an account with wallet in Telegram, बहुत सारे लोगों की प्रॉब्लम ये है कि वो लोग बोल रहे हैं कि केवाईसी मांग रहा है यहाँ पे, तो केवाईसी कर लीजिएगा अपने वॉलेट में। नॉर्मल सी होती है, मैं मोबाइल नंबर, ईमेल आईडी, नाम, बस इतना ही, थोड़ा बहुत डिटेल नॉर्मली डिटेल पूछता है, उसको फिल करके वहाँ पे केवाईसी कंप्लीट कर लीजिएगा। उसके बाद ओपन वॉलेट इन टेलीग्राम, इस पर क्लिक करिएगा, आपका यहाँ पे टेलीग्राम वॉलेट ओपन करेगा, ठीक है। यहाँ कंटिन्यू का ऑप्शन शो करेगा, कंटिन्यू पे क्लिक करिएगा और यहाँ पे देखिए वेरिफिकेशन कंप्लीट। तो जिन लोगों का <clears throat> जो नॉर्मली केवाईसी है वो अगर कंप्लीट होगा तो वेरिफिकेशन कंप्लीट यहाँ आ जाएगा। फिर रिटर्न टू डॉक्स, इस पर क्लिक करिएगा, ये इस पेज पे आके आपको ले जाएगा withdrawal withdraw to wallet in Telegram, ठीक है। आ, ये कीप गोइंग, इस पर क्लिक करिएगा, दो ऑप्शन मिलेंगे, चूज़ अनदर ऑप्शन और ये आ, ये कीप गोइंग, तो ये ये कीप गोइंग पे क्लिक करना है। तो यहाँ पे जो आपके टोकन्स होंगे कंफर्म विड्रॉल के लिए वो शो करेंगे। उसके बाद आई कंफर्म पे क्लिक कर देना है। यहाँ पे डिपॉजिट इन प्रोसेस, यहाँ पे बता रहा है कि now we ready to for listing on अगस्त 20। तो 20 अगस्त के जो लिस्टिंग होने जा रही है उससे पहले आपके वॉलेट में जो आपके dogs token हैं वो डिपॉजिट कर दिए जाएंगे। वो पे क्लिक कर देंगे।
ये आपका यहाँ पे विड्रॉ का ऑप्शन हट गया और जो आपने विड्रॉ किया है वो यहाँ पे विड्रॉइंग में शो कर रहा है। इस तरीके से आप अपने एक्सचेंज पे या टेलीग्राम वॉलेट में विड्रॉ कर सकते हैं। तो मुझे उम्मीद है कि आप सभी को सारी चीज़ें क्लियर हुई होंगी। तो इस वीडियो में इतना ही दोस्तों, वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक और शेयर करिएगा। चैनल पर पहली बार आए तो सब्सक्राइब करके बेल आइकन दबा दीजिए। Thank you दोस्तों वीडियो देखने के लिए।